Very good evening friends, welcome to ThinkPill. मैं हूं डॉक्टर रूपल और आज doctor Rupal free live clinic पर आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। आज के इस live clinic में हम आपके मेडिकल और स्वास्थ्य संबंधी सवालों के जवाब जानेंगे। इस live clinic पर जो भी सवाल जवाब होंगे वो किसी भी तरह से आपके फैमिली डॉक्टर या मेडिकल प्रैक्टिशनर को रिप्लेस करने की कोशिश नहीं है। इस live clinic पर जो भी इंफॉर्मेशन दिया जाएगा वो सिर्फ आपके नॉलेज और हेल्थ अवेयरनेस के लिए है, ये किसी भी तरह का डॉक्टर पेशेंट रिलेशनशिप नहीं है। तो चलिए आज के live clinic की शुरुआत करते हैं। ये live clinic हर रोज़ एवरी डे रात नौ बजे होता है। ये live clinic आधे घंटे का होता है। इस आधे घंटे में मैं 10 से 12 क्वेश्चंस लेती हूँ। अगर कोई भी क्वेश्चन छूट जाता है तो वो क्वेश्चन को आप फिर से कल पोस्ट कर सकते हो। सात बजे के आसपास मेरा live clinic का पोस्टर अप हो जाता है। उसी वक्त आप live CHAT में आकर पहले से ही आपके क्वेश्चंस पोस्ट करके रख सकते हो। जैसे ही नौ बजते हैं live clinic स्टार्ट होता है। सीरियल ऑर्डर में जो भी क्वेश्चंस मुझे दिखते हैं वो क्वेश्चंस मैं लूंगी और उनके आंसर्स दूंगी। तो चलिए आज के live clinic की शुरुआत करते हैं। आज का live clinic है नंबर 118, 118। इसके पहले हमने 117 live clinic सक्सेसफुली कंप्लीट किए हैं। Thanks to you, thanks for your cooperation. इसके पहले के कोई भी पुराने वाले live क्लिनिक्स अगर आपको देखने हैं, उन सभी लाइव क्लिनिक्स का एक प्लेलिस्ट बनाया है जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, उसको आप देख सकते हो। तो चलिए आज के live clinic का सबसे फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। राकेश कचवाहा ने क्वेश्चन पूछा है, ma'am what is the result of daily consuming soaked chana at empty stomach, age is sixteen years female. देखिए राकेश जी, uh, भीगे हुए चने आप सुबह में खाली पेट लेते हो, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप ले सकते हो। भीगे हुए चने में एक बेनिफिट क्या है वो मैं बता सकती हूँ कि जो सोक चना हो जो होता है, जनरली काबुली चना होता है, ये एक बहुत ही अच्छा सोर्स ऑफ प्रोटीन है, नेचुरल और वेजिटेरियन प्रोटीन है। जो लोग नॉन वेजिटेरियन नहीं है, जो लोग प्योर वेज है, तो वो ये as a protein source use कर सकते हैं। इसको खाली पेट लेना इसका कोई एडेड बेनिफिट नहीं है, लेकिन इसका एक बेनिफिट ये है कि जब आप इतना अच्छा और हैवी सोर्स और हाई और रिच सोर्स ऑफ प्रोटीन अगर मॉर्निंग में खाली पेट लेते हो तो इससे आपका मेटाबॉलिज्म जंप स्टार्ट होता है। तो जिन लोगों का मेटाबॉलिज्म स्लो है, जिनको स्लो मेटाबॉलिज्म की वजह से वेट पुट ऑन हो रहा है, या उनको बॉडी में कमज़ोरी है, या थायराइड हाइपोथायरॉयडिज्म है जिसमें बहुत ही लो मेटाबॉलिज्म होता है, तो उन लोगों के लिए ये एक बहुत अच्छा ऑल्टरनेटिव हो सकता है। इसके थोड़े से साइड इफ़ेक्ट्स भी है। जिन लोगों का स्टमक वीक है, जिनको आईबीएस है, इरिटेबल बाउल सिंड्रोम है, या फिर जिनका स्टमक थोड़ा सा वीक है, या कोई ओल्ड है, या बीमारी से जस्ट रिकवर हुए हैं, या बहुत ही ज़्यादा दुबले पतले हैं, तो ऐसे लोग अगर इस तरह का अगर रॉ चने, अगर कच्चे चने भीगे हुए चने अगर सुबह में खाली पेट लेते हैं तो उसकी वजह से उनको पेट में गैस बन सकती है, पेट में क्रैम्प्स आ सकते हैं, कुछ लोगों में लूज मोशंस भी हो सकता है। तो if it suits you, you can always take it, it is a very very healthy option. अगर आपको ये पचता नहीं है तो आप इसको बॉईल करके भी ले सकते हो, ओके। उबले हुए या स्टीम चने भी आप खा सकते हो, उसका भी सेम वही बेनिफिट होगा। अ, सुवन रॉय, ओके, राकेश कचवाहा जी ने क्वेश्चन पूछा था 7:30 पी एम को, ये बताना मैं भूल गई। अ, सुवन रॉय ने कहा है एज 24, ओके। इनक्विजिटिव वॉयेजर ने क्वेश्चन पूछा है 7:33 पी एम को, my hands skin has become so delicate that it gets bruised even by slightest friction, frictional touch of rope. Also soap water tears it off with pain. Earlier everything was fine. Uh, inquisitive, uh, warrior, uh, yes, ये कंप्लेंट काफ़ी सारे लोगों में देखी गई है। uh, वो इसलिए क्योंकि अभी जैसे कोरोना वायरस का सीज़न चल रहा है तो उसमें रिकमेंड किया जाता है कि आपको बार-बार अपने हाथों को वॉश करना है। आप उसके लिए सोप या फिर हैंड वॉश या फिर हैंड सैनिटाइज़र को ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ कीजिए। तो ओवर यूज़ की वजह से, अ, अ, सोप के अंदर कॉस्टिक सोडा होता है और सैनिटाइज़र में अल्कोहल होता है, उसकी वजह से स्किन बहुत ही ज़्यादा एक्सेसिवली ड्राई हो जाती है। जब स्किन बहुत ही ड्राई हो जाती है तो स्किन का ऊपर का जो लेयर है, जो एपिडर्मिस होता है, वो बहुत ही पतला हो जाता है। तो उसकी वजह से इस तरह से आपको हाइपर सेंसिटिविटी या फिर स्किन बहुत ही डेलिकेट हो गई है। अब इसका सोल्यूशन, इसका सोल्यूशन यही है कि सबसे पहले यस, आप अपने हाथ धोना बंद मत कर दीजिए, लेकिन आप हैंड सैनिटाइज़र मत इस्तेमाल कीजिए। आप अपने हैंड वॉश के लिए कोई मॉइस्चराइजिंग सोप इस्तेमाल कीजिए। यस, आपने सही सुना, सोप यूज़ कीजिए। फॉर एग्जाम्पल आप डव सोप इस्तेमाल कर सकते हो, ये आपके हैंड्स के लिए, अ, जेंटल भी होगा और आपकी स्किन को बहुत ज़्यादा ड्राई नहीं करेगा। इन एडिशन टू दैट आप सोने से पहले एक काम कीजिए, अ, सोने से पहले अच्छी तरह से आप, अ, कोई एकदम हैवी मॉइस्चराइजिंग क्रीम, अगर वो अवेलेबल नहीं है तो आप प्योर घी भी इस्तेमाल कर सकते हो। अ, अदरवाइज़ आप पेट्रोलियम जेली को अच्छी तरह से अपने दोनों हाथों पे अच्छी तरह से मसाज कीजिए। अ, अगर आपके पास हैंड ग्लव्स है तो हैंड ग्लव्स पहन के सोइए, अदरवाइज हैंड ग्लव्स नहीं है तो just forget it, but make sure कि एक्सेसिव ग्रीसीनेस है उसको आप टिश्यू से सोक कर ले और अच्छी तरह से उसको मसाज कर ले। अ, और आप सोने से पहले ऐसे कीजिए तो आपके जो, आपकी जो स्किन है वो ओवरनाइट अच्छी तरह से रिकवर भी हो जाएगी और आपकी स्किन एकदम बैक टू नॉर्मल हो जाएगी। Okay, so no need to worry about that. In addition to that, अगर आपकी ओवरऑल बॉडी की स्किन अगर इस तरह से सेंसिटिव और आपकी ओवरऑल बॉडी की स्किन बहुत ही ड्राई है तो उसके लिए I would suggest start taking some vitamin E supplement like Evion 400। इसको आप मॉर्निंग में ब्रेकफास्ट के बाद स्टार्ट कर दीजिए टू टू थ्री मंथ्स के लिए, तो आपके ओवरऑल बॉडी की स्किन इंप्रूव हो जाएगी। ओके, गोल्फर गोल्डन जी ने क्वेश्चन पूछा है 7:35 पीएम को, what causes dark brown colour stools like mud from by formed by dampening of the soil from an excavation site. Okay golfer golden ji, uh, इस तरह के एक्सट्रीमली डार्क स्टूल्स जनरली अगर कोई आयरन सप्लीमेंट्स ले रहा होता है तो उसकी वजह से होता है। अ, अगर किसी भी तरह के आयरन सप्लीमेंट्स कोई लेता है तो आयरन सॉल्ट्स जो होते हैं ये एक्सक्रीट होते हैं स्टूल्स में, इसके लिए एक्सट्रीमली डार्क ब्राउन स्टूल्स होते हैं। अ, कुछ ऐसे केसेस में अगर बहुत ज़्यादा ओवर एक्सक्रीशन ऑफ बाइल होता है या किसी तरह का कोई लिवर का प्रॉब्लम होता है उसमें भी कई बार देखा जाता है, but it's not a very serious condition, no need to worry about. कई ऐसे केसेस में लाइक अगर आप overdose of multivitamin B complex होता है तो उसमें भी इस तरह से dark generally B complex over लेते हैं तो उसकी वजह से एक्सट्रीमली येलोइश स्टूल्स निकलते हैं। लेकिन ये जो मैंने कहा ये सबसे कॉमन रीज़न है। अ, कुछ केसेस में अगर इंटरनल कोई पेट में वगैरह ब्लीडिंग होती है उसकी वजह से भी होता है, लेकिन उस, उस तरह के इंटरनल ब्लीडिंग में जो स्टूल्स निकलते हैं वो एक्सट्रीमली ब्लैक और ऐसे होते हैं, जिसको हम लोग कहते हैं टार, कोल टार स्टूल्स होते हैं। तो ये इस तरह के डार्क ब्राउन स्टूल्स का कॉमन रीज़न यही है कि कोई आयरन सप्लीमेंट्स ले रहा है, इसकी वजह से ऐसे हो रहा है। ओके, अ, मधुमिता बोरा ने क्वेश्चन पूछा है 7:35 पीएम को, hello ma'am, I have itching in my bumps, sometimes it becomes so severe, please suggest me a solution, my age is 45। Madhumita ji, अगर आपको इचिंग का प्रॉब्लम है तो could be some kind of a allergic reaction और could be because of dry skin. तो इन दोनों के लिए अगर इचिंग को आपको स्टॉप करना है तो उसके लिए आपको एंटी हिस्टामिन्स लेने होंगे। Either you can take cetirizine ten में, अ, टेन मिलीग्राम रात को सोने से पहले, अदरवाइज आप फेक्सोफेनाडिन ले सकते हो। अ, इसको भी सेम इसी तरह से लेना है, इस सिर्फ एक ही डोज लेना है रात को सोने से पहले। Take it for, uh, ten to fifteen days, इससे आपका इचिंग ठीक हो जाएगा और जो बम्प्स है वो भी सही हो जाएँगे। ओके, अ, बोरा ने क्वेश्चन, पापोरी बोरा ने क्वेश्चन पूछा है 7:36 पीएम को, hello ma'am, last month I was having pox scars are still, I was having pox, okay chicken pox, scars are still there on my body, is there any medicine for externally use of the scars? Okay, Papori Bora ji, I am happy to hear कि आप चिकन पॉक्स से अच्छी तरह से रिकवर हो गए। स्पेशली इस एनवायरनमेंट में किसी भी तरह की बीमारी से रिकवर होना बहुत ही डिफ़िकल्ट टास्क है, फॉर द सिंपल रीज़न कि डॉक्टर्स अवेलेबल नहीं है और किसी भी तरह का कोई मेडिकल हेल्प अगर चाहिए होता है तो it's very difficult to reach any, any kind of medical help. And इस तरह के कंडीशन में you have completely recovered chicken pox, so that's good, very good. आपका रेजिस्टेंस पावर बहुत अच्छा है और बहुत स्ट्रॉन्ग है। I am happy to know that. All right, आपके जो चिकन पॉक्स के जो स्कार्स है उसको कम्प्लीटली ठीक करने के लिए आपको कोई भी moisturising lotion, specially such a moisturising lotion which has got vitamin E.
तो अगर आप इस तरह का कोई मॉइस्चराइजिंग लोशन नहीं ढूंढ सकते तो व्हाट यू कैन डू कि आपका जो नॉर्मल जो बॉडी लोशन होता है, आप कोई भी डव का बॉडी लोशन या वैसलीन का बॉडी लोशन आता है तो टेक एनी बॉडी लोशन। जब आप लगाते हो थोड़ा सा अपने हाथ पर लीजिए, अराउंड लाइक से एक you know one rupee coin जितना या ऐसे आप जितना चाहिए उतना लीजिए, और उसके अंदर आप इवियन 400 की जो कैप्सूल होती है वो एक कैप्सूल के अंदर जो भी ड्रॉप्स उसको पियर्स कीजिए, उसके अंदर से जो भी उसका विटामिन ई का ऑयल निकलता है उसको वो मॉइस्चराइज़र के साथ मिक्स कीजिए और आपके स्कार्स जो है उसके ऊपर आप रात को सोने से पहले अच्छी तरह से मसाज कीजिए। आप मसाज करोगे तो वो पूरा मॉइस्चराइज़र और ऑयल है वो एब्जॉर्ब हो जाएगा स्किन में। तो ये रात को सोने से पहले आप कीजिए। And next day morning just take bath and make sure कि आपकी स्किन ज़्यादा एक्सेसिवली ड्राई ना हो जाए, तो उसके लिए कोई जेंटल सॉफ्ट uh, कोई सोप होता है जैसे moisturising soap, either you can use Dove soap और you can use Pears soap और any kind of glycerin युक्त soap, Johnson's baby soap is also fine. तो ये आप कीजिए तो I think around three to four weeks में आपके स्कार्स कम्प्लीटली चले जाएंगे। ओके, लेकिन दिस इज़ द, आपने सही समझा, this is the right time to get rid of your scars. अगर इससे थोड़ा और डिले हो जाता है तो वो स्कार्स आपके परमानेंट हो जाएंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, अमारा शेख ने क्वेश्चन पूछा है 7:37 पीएम को, लैक्टिवा ग्रैन्यूल्स पाउडर और पेरिनॉर्म, लेकिन कोई फ़र्क नहीं पड़ा। अमारा जी, आपने आपका आई थिंक आधा ही क्वेश्चन है, तो इसके पहले का क्वेश्चन कहीं गायब हो गया है, तो वो भी क्वेश्चन आप पोस्ट कीजिए। गुलशन राणा ने क्वेश्चन पूछा है 7:37 पीएम को, मैम immulina tablet 800 इम्यू इम्यूनोस्टिमुलेंट, इस टैबलेट को लेने से कोरोना वायरस के अगेंस्ट भी इम्यूनिटी प्रोड्यूस होती है। गुलशन राणा जी देखिए, कोरोना वायरस से अगर आपको इम्यूनिटी चाहिए तो उसके लिए आप कोई भी एक्सटर्नल चीज़ें लेते हो तो कोई भी एक्सटर्नल चीज़ें लेने से आई डोंट थिंक सो इतना ज़्यादा आपको फ़ायदा होगा। देखिए, मैं आपको एक आपकी इम्यूनिटी का जो फंक्शन है वो कैसे बढ़ता है ये मैं आपको बताती हूँ। जब भी आपके बॉडी में किसी भी वायरस का अटैक होता है तो आपके बॉडी में कैपेसिटी होनी चाहिए कि वो वायरस को ख़त्म करने के लिए एंटीबॉडीज़ बनाने की कैपेसिटी होनी चाहिए। अब ये कैपेसिटी आप कैसे बढ़ा सकते हो, तो ये कैपेसिटी बढ़ाने के लिए आपका हेल्थ प्रॉपर होना चाहिए। उसमें दो तीन चीज़ें हैं। सबसे पहले तो आपके बॉडी में स्ट्रेस नहीं होना चाहिए, स्ट्रेस हार्मोन कॉर्टिसोल नहीं होना चाहिए, आपका बॉडी कम्प्लीटली स्ट्रेस फ्री होना चाहिए, आपकी नींद कंप्लीट होनी चाहिए, आपके बॉडी में हाइड्रेशन सही होना चाहिए और आपके बॉडी में जो भी एसेंशियल विटामिन्स और मिनरल्स होते हैं उसका प्रॉपर प्रपोर्शन होना चाहिए। तो इम्यून बूस्टिंग के लिए one of the most important vitamins या फिर सप्लीमेंट्स जो हम कहते हैं वो है, सबसे best vitamin is vitamin C, because उसके अंदर एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टीज़ होते हैं। एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टीज़ ऐसे होते हैं कि किसी भी तरह का बॉडी के अंदर कोई भी डैमेज होता है तो वो सही तरह से रिपेयर कर देता है।
इसीलिए vitamin C is very essential. Vitamin B complex के पूरे group of vitamin, specially vitamin B twelve, ये भी बहुत अच्छा होता है क्योंकि ये ओवरऑल आपके बॉडी में जो डाइजेशन है उसको सही रखता है। तो अगर आपका डाइजेशन सही रहता है तो आप जो भी खाते हो तो उसके न्यूट्रिएंट्स आपके बॉडी में एब्जॉर्ब होते हैं। अगर आपका, आप कितना भी हेल्दी खाना खाओ लेकिन अगर आपका डाइजेशन सही नहीं होता है तो आपकी बॉडी को वो टच नहीं होगा। तो इसीलिए B complex vitamin is also essential. इसके साथ साथ जिंक अच्छा होता है और आ, कई सारे ऐसे स्मॉल स्मॉल एलिमेंट्स हैं जैसे सेलेनियम, जिंक, मैग्नीशियम, ये सब चीज़ें आपके हेल्थ के लिए अच्छे होते हैं। अब आपने जो मेडिसिन बताई क्या उसके अंदर ये सब एलिमेंट्स और विटामिन्स है? अगर है तो यस, इससे आपकी इम्यूनिटी बूस्ट होगी। अगर इसके, अगर आपने जो मेडिसिन बताई इसके अंदर ये सब एलिमेंट्स और विटामिन्स नहीं है तो आप ये लेकर इससे आपके बॉडी को कोई भी फ़ायदा नहीं होगा। अगर आपको नेचुरली आपकी इम्यूनिटी बूस्ट करनी है तो आई वुड ऑलवेज सजेस्ट कि आप आपका लाइफस्टाइल सही रखिए, थोड़ी बहुत एक्सरसाइज कीजिए, मॉर्निंग में सुबह उठकर अच्छा कोई योगा कीजिए, सूर्य नमस्कार कीजिए, मेडिटेशन कीजिए, सात से आठ घंटे स्ट्रेस फ्री नींद लीजिए एंड येस न्यूज़ भी कम देखिए क्योंकि जब आपके बॉडी में स्ट्रेस लेवल बढ़ जाता है तो आपकी इम्यूनिटी वीक हो जाती है। आपने ये नोटिस किया होगा कि जब हम ऑफिस का बहुत ज़्यादा काम करते हैं, कम सोते हैं, ऑफिस का बहुत ज़्यादा स्ट्रेस लेते हैं, तभी हम ज़्यादा बीमार पड़ते हैं। तो इसीलिए stress is important to increase your immunity, sorry in decreasing your immunity. तो इसलिए स्ट्रेस लेवल को कम रखिए एंड जो फ्रेश फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स जो अवेलेबल है, हर रोज़ आप सैलेड लीजिए, काकड़ी, टमाटर, प्याज, ये सब का सैलेड बनाकर दो टाइम लीजिए, दही वगैरह लीजिए। ये सब चीज़ें आप नेचुरल तरीके करोगे तो आपको कोई भी मेडिसिन की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, कोई भी इम्यूनिटी बूस्टर्स की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ओके, आपने जो मेडिसिन कही तो उसके अंदर मैंने आपको कहा वो विटामिन्स और एलिमेंट्स अगर उसमें है तो वो आप ले सकते हैं, अगर उसके अंदर नहीं है then there is no need to waste money on such medicine. Okay, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, हेडोनिस्ट ने क्वेश्चन पूछा है seven thirty nine P M को। An inside part of my first molar, first uh, grand tooth broke away. No other pre-existing dental problem was there. Is that due to calcium deficiency? Well, uh, hedonist, yes and no. Uh, calcium deficiency की वजह, not just calcium deficiency, calcium and magnesium, ये दोनों की अगर बॉडी में डेफिशिएंसी हो जाती है तो उसकी वजह से बोन डेंसिटी रिड्यूस हो जाती है। तो यस, उसकी वजह से हो सकता है कि आपका मोलर का एक पार्ट है वो ब्रेक ऑफ हो गया होगा। तो इसको आपको डरने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप, आप कैल्शियम के सप्लीमेंट्स ले सकते हो। कैल्शियम के supplements along with vitamin D three आते हैं, जैसे कि you can start taking Shelcal. Shelcal की दो स्ट्रेंथ आती है, टू फिफ्टी एंड फाइव हंड्रेड।
और you can take Macalvit again 250 और 500। Now I tell you और मैंने क्यों कहा है। अगर आपको किसी तरह के और कोई कंप्लेंट्स नहीं है, जैसे कि अगर आपको कोई मसल क्रैम्प्स नहीं है, अगर आपको जॉइंट पेन नहीं है, उठते बैठते समय आपके घुटनों में कड़कड़ ऐसा आवाज़ अगर नहीं आता है, और आपको ओवरऑल कोई भी दूसरे कंप्लेंट्स नहीं है, कोई भी हेयर फॉल नहीं है, किसी भी तरह का मसल का कोई क्रैम्प्स नहीं आते, मसल में पेन नहीं होता, आपको थकावट जैसा नहीं फील होता, तो आप कैल्शियम के सप्लीमेंट 250 मिलीग्राम आप ले सकते हो। Either you can take Shelcal 250 और you can take Macalvit 250 morning में नाश्ता करने के बाद। इनकेस अगर इसमें से आपको कोई भी सिम्टम्स है, जैसे कि मसल क्रैम्प्स आ रहे हैं, बहुत ज़्यादा एक्सेसिव हेयर लॉस हो रहा है, आपके बोन्स में पेन होता है, उठते बैठते समय घुटनों में कड़कड़ थोड़ा सा आवाज़ आता है, कभी कभी ऐसे जॉइंट पेन होने लगता है, देन आई वुड सजेस्ट कि आप start taking calcium supplement 500 milligram. Either you can take Shelcal 500 और you can take Macalvit 500 morning में ब्रेकफास्ट के बाद। Okay, if you take these supplements, take it continuously for 3 months. उसके बाद आप 2 मंथ्स का ब्रेक लीजिए, उसके बाद अगेन आप स्टार्ट कर सकते हो। लेकिन you should have some kind of symptoms जिसके लिए ये स्टार्ट करना है। बिना कोई सिम्टम्स के इस तरह से टाइम पास के लिए विटामिन के सप्लीमेंट्स नहीं लेने हैं। अभी आपको ये हुआ है तो आई वुड सजेस्ट कि you start taking these supplements. Either you can take 250 और 500, जस्ट डिसाइड योरसेल्फ। मैंने आपको बता दिया how you can decide. Okay, Sharda Jaiswal ने क्वेश्चन, ओके, uh, आज के live clinic को हुए हैं 13 मिनट। इस 13 मिनट्स में मैंने कंप्लीट किए हैं 6 क्वेश्चंस। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये live clinic से महत्वपूर्ण जानकारी मिल रही है, अगर आपको ये फ्री live clinic का कंसेप्ट पसंद आ रहा है और आपको मज़ा आ रहा है, तो प्लीज़ इसको लाइक्स देते जाइए। लाइक्स देने में कंजूसी मत कीजिए, क्योंकि लाइक्स देना भी बिल्कुल भी फ्री ऑफ कॉस्ट है। और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में ये इन्फॉर्मेशन फैलाइए कि वो आकर ये फ्री live clinic में शामिल हो सकते हैं और उनके हेल्थ और मेडिकल रिलेटेड जो भी क्वेश्चंस, प्रॉब्लम्स है वो मेरे साथ शेयर कर सकते हैं। जिससे कि आप सभी को पता है कि फिर से कोरोना वायरस का लॉकडाउन एक्सटेंड हो गया है, इसके लिए बहुत सारे बहुत सारे क्लिनिक्स बंद है, डॉक्टर्स अवेलेबल नहीं है, हॉस्पिटल्स में भी डॉक्टर्स इतने बिजी है कि वो पूरी तरह से कोरोना वायरस के पेशेंट के पीछे लग गए हैं। ऐसे में छोटी मोटी कोई भी हेल्थ कंप्लेंट्स होती है तो किससे पूछे? तो yes, you are most welcome, come and join in my free live clinic. आप आकर मुझे हर रोज़ आकर मुझे क्वेश्चंस पूछ सकते हो। क्वेश्चंस देने में कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है। क्वेश्चंस आप पूछिए और मैं फटाफट आपको आंसर्स दे दूंगी। तो ज़्यादा से ज़्यादा व्हाट्सएप ग्रुप्स में, आपके फैमिली के व्हाट्सएप ग्रुप में, आपके ऑफिस के व्हाट्सएप ग्रुप में, ये सभी जगह पे आप ये इन्फॉर्मेशन फैलाइए। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन।
शारदा जायसवाल ने क्वेश्चन पूछा है 7:41 पीएम को, hello ma'am, my age is 22, ma'am मैं प्रोटीन के लिए अगर एम्प्टी स्टमक सोयाबीन खाऊं तो उसे प्रॉब्लम तो नहीं, एंड मैं अभी empty stomach lemon water drink करती हूँ तो उसे वेट लॉस तो नहीं होगा? शारदा जी देखिए, अगर आप खाली पेट नींबू पानी लेते हो तो येस उससे वेट लॉस होगा, तो इसलिए वो आप लेना बंद कर दीजिए। एम्प्टी स्टमक आप प्रोटीन सोयाबीन क्यों ले रहे हो, ये मुझे इसका आपका रीजनिंग या आपका लॉजिक मुझे नहीं पता लगा। अ, ऐसे कोई रिकमेंडेशन नहीं है कि आपको एम्प्टी स्टमक सोयाबीन लेना चाहिए, तो आप उसको एंड स्पेशली सोयाबीन जो आप बोल रहे हो उसको आपको कुक करके या स्टीम करके ही लेना है, उसको कच्चा या उसको पीस कर या सोयाबीन का कोई भी चीज़ आपको कच्चा तो नहीं लेना है। अ, सोयाबीन को आप स्टीम करके उसको आप नाश्ते में चाट वाट बना के आप ले लीजिए, इसको एम्प्टी स्टमक लेने की कोई ज़रूरत नहीं है, लेकिन सोयाबीन को आप अ, नाश्ता में ज़रूर ले सकते हो, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। अ, अगर आप बहुत ही दुबले पतले हो तो थोड़ा सा कम क्वांटिटी लीजिए सोयाबीन का, क्योंकि अगर बहुत दुबले पतले होते हैं तो उनको अगर अचानक से इस तरह का हैवी प्रोटीन लेते हैं, सोयाबीन के अंदर बहुत ही हाई प्रोटीन होता है, अच्छा क्वालिटी ऑफ प्रोटीन होता है, इसमें कोई खराबी नहीं है, लेकिन अगर आप दुबले पतले हो और आप अगर वेट पुट ऑन के लिए कर रहे हो तो थोड़ा सा कम से स्टार्ट कीजिए, एकदम एक साथ आप मत लीजिए ज़्यादा। अ, अगर आप लेते हो तो आई वुड सजेस्ट ब्रेकफास्ट में आप एक छोटी कटोरी सोयाबीन का चाट या फिर सोयाबीन की कोई भी सब्जी आप पराठा के साथ या रोटी के साथ आप ले लीजिए, तो that will be good for you और आपको उसका मैक्सिमम बेनिफिट होगा। नींबू पानी से यस आपने सही समझा, इससे वेट लॉस होगा आपका, तो इसको आप बंद कर दीजिए। Okay, Saeeda Sanobar, hello ma'am, Saeeda ji ने क्वेश्चन पूछा है 7:42 पीएम को, hello ma'am, please suggest any best home remedies for removing dark circles permanently. Saeeda ji बहुत अच्छा क्वेश्चन पूछा है। डार्क सर्कल्स पर ऑलरेडी मैंने मेरे चैनल पे वीडियो पोस्ट किए हैं, तो वो आप एक बार देख लीजिए। आपको यूट्यूब के सर्च में टाइप करना है ThinkPill स्पेस डार्क सर्कल्स और एंटर प्रेस करना है, वीडियो मिल जाएगा। फिर भी एक छोटा सा फटाफट मैं आपको बता देती हूँ। डार्क सर्कल्स को ठीक करने के लिए देखिए इसके दो तीन रीजंस हैं। कई बार आयरन डेफिशिएंसी एनीमिया की वजह से भी डार्क सर्कल्स होते हैं। मेरे बहुत सारे पेशेंट्स जिनको डार्क सर्कल्स हुए हैं उनको मैंने आयरन सप्लीमेंट स्टार्ट कर दिए तो उनको तीन से चार हफ्तों में ही डार्क सर्कल्स ठीक हो गए। तो क्या आपको आयरन डेफिशिएंसी एनीमिया है तो ये भी थोड़ा सा जान लीजिए, क्योंकि कोई भी ट्रीट मतलब कोई भी घरेलू उपचार करने से भी कोई फ़ायदा नहीं हो रहा है, then iron supplements will help you. All right, तो अभी इसके कोई घरेलू उपचार मैं आपको बताती हूँ। सबसे पहले तो येस, क्यूकम्बर के जो स्लाइसेस होते हैं ये अगर आप आँख पे रखते हो उससे भी आपको फ़ायदा होता है। पटेटो जो होता है, आलू, उस, उससे भी आपकी आँखों पे अगर आप रखते हो तो उससे आपको फ़ायदा होता है। आ, कई बार आपकी आँखों को रिलैक्स करने के लिए ये जो आपकी आँखों के नीचे जो चमड़ी होती है ये बहुत ही पतली होती है, उसके नीचे मसल नहीं होते और उसमें कोलेजन बहुत कम हो जाता है, जिसकी वजह से आपको डार्क सर्कल्स होते हैं। तो कोलेजन को सही करने के लिए आपको कोई ना कोई विटामिन सी के सप्लीमेंट लेना पड़ेगा, अदरवाइज आप ये रख सकते हो, you know that cucumber रख सकते हो, उससे भी आपका कोलेजन काफ़ी अच्छा हो जाता है। आ, एक आप एक ये भी कर सकते हो, जैसे बहुत सारे रेटिनॉल बेस्ड क्रीम आते हैं, specially for dark under eye dark circles के लिए रेटिनॉल बेस्ड क्रीम्स जो होते हैं, इससे बहुत अच्छा फ़ायदा होता है। uh, ऐसे आई क्रीम्स मिलते हैं, ये आप नेट पे सर्च कीजिए, अमेज़ॉन, फ्लिपकार्ट यहाँ पर मिलते हैं आई क्रीम्स, और उसके अंदर रेटिनॉल बेस्ड आई क्रीम्स जो होते हैं they are very very good. और आई क्रीम अगर आपको बहुत ज़्यादा डार्क सर्कल्स है तो इस तरह का आई क्रीम लगाने का सही समय है just before going to bed, okay, ये आपके लिए बहुत अच्छा होगा। आ, आप एक और चीज़ कर सकते हो, टी बैग जो होता है, टी बैग को आप you know use किया हुआ या फिर उसको सोक करके उसको आप फ्रिज में रखिए और ठंडा टी बैग आप अपने आंखों पे रखोगे तो उससे भी आपके डार्क सर्कल्स बहुत कम हो जाएंगे। फॉर द सिंपल रीज़न कि टी बैग के अंदर कैफीन होता है और कैफीन से डार्क सर्कल्स कम होते हैं, क्योंकि वहाँ पर जो स्किन होती है उसमें ब्लड सर्कुलेशन स्टिमुलेट होता है और उसमें नया कोलेजन बनता है, जिससे आपके डार्क सर्कल्स ठीक होते हैं। तो टी बैग वाला जो आइडिया है वो आप कीजिए, उससे आपको बहुत अच्छा फ़ायदा होगा। और एक अभी रिसेंटली बहुत you know after Patanjali के जो प्रोडक्ट्स आए हैं तो अभी रिसेंटली बहुत वोग में आया है, वो है एलोवेरा। यस, एलोवेरा से भी डार्क सर्कल्स में बहुत फ़ायदा होता है एलोवेरा का, लेकिन आपने नेचुरल एलोवेरा यूज़ करना है और उसका अगर आप रेडीमेड जो जेल मिलता है वो आप यूज़ करोगे तो उससे भी आपके डार्क सर्कल्स में फ़ायदा होगा। तो ये सभी चीज़ें अगर आप आइज़ के अंडर आइज़ के डार्क सर्कल्स के लिए करते हो तो मेक श्योर कि वो जो भी आप चीज़ें यूज़ करो वो ठंडी होनी चाहिए, क्योंकि ठंडी होगी तो वो आपकी आंखों का जो एरिया है वो रिलैक्स भी हो जाएगा और जो स्किन है वो स्टिमुलेट भी हो जाएगी टू प्रोड्यूस कोलेजन, ओके। तो मेक श्योर कि इवन योर आई क्रीम जो है वो भी अच्छा और ठंडा हो, even your aloe vera gel should be nice and cold. और जो भी आप एक्सपेरिमेंट्स करते हो तो do it just before sleeping, so that वो सब आप करने के बाद आप सो जाओगे तो और भी ज़्यादा इफेक्टिव होगा। ऑलराइट, और ऑफकोर्स नींद आपको कंप्लीट करनी है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, फैज़ल खान ने क्वेश्चन पूछा है 7:46 PM को। Hi ma'am, how are you? I am fine Faizal ji, बोलिए। मैम एक लेडी पेशेंट है जिनको 10 दिन से पीरियड आ रहे हैं, अभी ब्लीडिंग बंद नहीं हुआ है, तो इसको नॉर्मल कैसे करें? फैज़ल खान जी, जो आप लेडी की बात कर रहे हो उनको ब्लीडिंग रुक नहीं रहा है।
दस दिन से आपने उनकी एज नहीं बताई और उनका ब्लीडिंग क्यों नहीं रुक रहा है, ये दोनों चीज़ें बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। आ, कुछ लेडीज़ में अगर आ, बच्चा गिराने के लिए दवाई लेते हैं या फिर उनको ऐसे ही अपने आप ही मिसकैरेज हो जाता है तो उसमें इस तरह का मिस्ड अबॉर्शन जिसको हम लोग कहते हैं या फिर रिटेन्ड प्रोडक्ट्स ऑफ कंसेप्शन बोलते हैं, तो ऐसे में आधा अधूरा अबॉर्शन होता है तो उसकी वजह से जो यूट्रस है वो कॉन्ट्रैक्ट नहीं हो पाता और ऐसे में ब्लीडिंग होता रहता है। तो ये जनरली जो एज ग्रुप होता है वो एक proper you know fertile age group होता है, जनरली थर्टीज़ के आसपास जो होती है फीमेल, उसमें ये देखा जाता है। तो थोड़ा सा पेशेंट की हिस्ट्री मुझे जाननी होगी कि ऐसा क्यों, क्या उन्होंने इस तरह की कोई मेडिसिन ली थी, क्या उनका पीरियड मिस हुआ था और पीरियड डिले हुआ उसके बाद हैवी ब्लीडिंग हो रहा है, then it could be a case of miscarriage. तो अगर इस तरह का प्रॉब्लम होता है तो ऐसे में there is no other option but to get a curetting done, D and C कराना पड़ता है। राइट right, अभी दूसरी कैटेगरी ऑफ फीमेल्स ये होती है जो फोर्टीज़ के आसपास होती है, जिनका मेनोपॉज नज़दीक आ रहा है, तो ऐसे में उनको मेनोरेजिया होता है, यानी कि बहुत ही हैवी ब्लीडिंग होता है। तो अगर उनको प्रेगनेंसी नेगेटिव है और जस्ट उनको मेनोपॉज या हार्मोनल इम्बैलेंस की वजह से हैवी ब्लीडिंग हो रहा है, जैसे कि मेनोरेजिया हो रहा है, तो ऐसे में ट्रेनेक्सेमिक एसिड जो हम लोग देते हैं, प्रिस्क्राइब करते हैं, तो उससे ब्लीडिंग काफ़ी हद तक कंट्रोल हो जाता है। अगर वो नहीं इफेक्टिव होता तो हम ओरल कॉन्ट्रासेप्टिव्स देते हैं फॉर अराउंड वन और टू साइकिल्स, जिससे ब्लीडिंग रुक जाता है। Otherwise we just give them progesterone के टैबलेट्स जो होते हैं, ओरल प्रोजेस्ट्रॉन हम लोग देते हैं, uh, उससे भी ब्लीडिंग काफ़ी हद तक कंट्रोल हो जाता है। तो वी नीड टू नो कि उनका क्यों इस तरह से हैवी ब्लीडिंग हो रहा है and I need to know the age of the patient. अगर आपको एग्जैक्टली मेडिसिन चाहिए तो उसके लिए आप मुझे डायरेक्टली कंसल्ट कर सकते हो। Either you can consult me through call me for mobile app. ये mobile app completely free of cost है, आपको गूगल प्ले स्टोर पे मिल जाएगा, एप्पल पे भी मिल जाएगा। इस मोबाइल ऐप को आपको फ़ोन पे आपके इंस्टॉल करना है। वो मोबाइल ऐप ओपन करके आप सर्च करो dr rupal rana arya, आपको मेरा प्रोफाइल मिल जाएगा। वहाँ से आप मुझे डायरेक्टली कॉल कर सकते हो, वो कॉल डायरेक्टली मेरे फ़ोन पे आएगा and there won't be any secretary और एनीबडी इन बिटवीन, आप डायरेक्टली मेरे साथ बात कर सकते हो। अगर आपको प्रॉपर प्रिस्क्रिप्शन चाहिए, अगर आपको आपकी रिपोर्ट्स मेरे साथ शेयर करने हैं, सोनोग्राफी, एक्सरे, ब्लड रिपोर्ट्स मेरे साथ शेयर करने हैं, तो आप मुझे प्रैक्टो मोबाइल ऐप के थ्रू या फिर प्रैक्टो के थ्रू मुझसे कंसल्ट कर सकते हो। उसमें नॉर्मल आप जिस तरह से व्हाट्सएप पे बातें करते हो, व्हाट्सएप पे चैटिंग करते हो, व्हाट्सएप पे आप फ़ोटो रिपोर्ट शेयर करते हो, सेम इसी तरह से आप मुझे आ, मेरे साथ चैटिंग भी कर सकते हो, कॉल भी कर सकते हो and you can share your reports also Practo या फिर लाइब्रेट के थ्रू। ओके, सो ये तीनों ऑप्शंस है, इन तीनों ऑप्शंस के द्वारा आप मुझसे कंसल्ट कीजिए and I will let you know the exact medicine. Okay, अर्जुन जाट जी ने क्वेश्चन पूछा है। ओके, आज के live clinic को हुए हैं 24 मिनट्स और 24 मिनट्स में मैंने 10 क्वेश्चंस कवर किए हैं फ्रेंड्स। इस live clinic को लाइक्स दीजिए, लाइक्स देने में कंजूसी मत कीजिए। मैं फटाफट सभी क्वेश्चंस को आंसर कर रही हूँ। ओके, चलिए, अर्जुन ज्वाला ने कहा है 7:46 पीएम को hello everyone. Hello Arjun ji. Rahul Salve ने क्वेश्चन पूछा है 7:48 पीएम को, ma'am my age is 24, my hair fall is increasing, so what should we do for new hair growth. Rahul Salve ji, आपका हेयर फॉल अगर अचानक से कम हो रहा है तो आ, क्या आपके स्कैल्प में कोई फंगल इन्फेक्शन है तो उसको ठीक कीजिए। अगर आपको बालों में कोई फंगल इन्फेक्शन नहीं हो रहा है तो आप प्रोटीन के सप्लीमेंट स्टार्ट कर दीजिए। आप प्रोटीन एक्स स्टार्ट कर सकते हो। प्रोटीन एक्स ओरिजिनल दो छोटे चम्मच सुबह में दूध के साथ मिक्स करके ले लीजिए। इसको आप तीन से चार हफ्तों के लिए लीजिए, इससे आपका हेयर फॉल काफ़ी हद तक ठीक हो जाएगा। अगर किसी तरह के भी हेयर फॉल का या हेयर के रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम है, आपको विजिट करना है W W W care for hair dot in. इस पर आप लॉगिन करोगे तो डायरेक्टली मेरे हेयर फॉल के रिलेटेड या हेयर के रिलेटेड सभी वीडियोस आपको मिल जाएंगे। अगर आपको स्किन के related dedicated video, special skin के वीडियोस देखने हैं तो आपको जाना है W W W care for skin dot in, care number four skin dot in. Okay, तो यहाँ पर आपको स्पेशली उसके लिए वीडियोस मिल जाएंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। श्रेयस देसाई जी ने क्वेश्चन पूछा है 7:51 AM को, can we consume fish oil without any workout? How many EPA and DHA required on daily basis? Suggest best fish oil brand which is available easily. Yes Shreyas ji, आप without any exercise of course आप ले सकते हो फिश ऑयल। फिश ऑयल के अंदर ओमेगा थ्री फैटी एसिड होता है which is very very good for your health. ये बेसिकली आपके बॉडी में ओमेगा थ्री फैटी एसिड जो होता है ना, फैटी एसिड्स are there, ये बेसिकली आपके पूरे बॉडी में ऑयलिंग का काम करता है। जिस तरह से कोई भी मशीनरी को आ, सही फंक्शन करने के लिए हम लोग को ऑयलिंग करना ज़रूरी होता है या बार बार उसको रेगुलरली। ओके, नाइन थर्टी हो गए, आधा घंटा हो गया, so this will be the last question. Okay, तो yes, coming back to your question, omega three fatty acid जो होता है ये बेसिकली आपके पूरे बॉडी में ऑयलिंग का काम करता है। It makes sure कि आपके पूरे बॉडी में जो भी ऑर्गन्स है वो सही तरह से फंक्शन कर रहे हैं, including all your joints. Okay, तो इसलिए it is very very essential for your body. Don't worry, इसका कोई आपको प्रॉब्लम नहीं होगा। अगर आप वर्कआउट नहीं करते हो तो भी आप ले सकते हो। फिश ऑयल में दो तरह के फिश ऑयल्स आते हैं, एक रेगुलर फिश ऑयल आता है और दूसरा एक कॉड लिवर ऑयल आता है। फिश ऑयल के अंदर विटामिन ए नहीं होता और कॉड लिवर ऑयल के अंदर विटामिन ए होता है, ये दोनों में फ़र्क है। जनरली अगर जो प्रेग्नेंट लेडीज़ होते हैं उन, उसमें फ़िश ऑयल लेते हैं तो उससे कोई प्रॉब्लम नहीं होता, लेकिन कॉड लिवर ऑयल जो होता है वो प्रेग्नेंट लेडीज़ में रिकमेंड नहीं किया जाता, क्योंकि कई बार विटामिन ए का अगर ओवरडोज हो जाता है तो आपकी बॉडी में कुछ प्रॉब्लम्स हो सकते हैं, स्किन में प्रॉब्लम्स हो सकते हैं। तो अगर आप कम्प्लीटली हेल्दी हो तो you can take you either you can take fish oil और you can take cod liver oil also. अभी seven C's cod liver oil पर मैंने ऑलरेडी वीडियो बनाया है। ये इसलिए मैंने वीडियो बनाया है क्योंकि मैं खुद पर्सनली इसको कंज्यूम करती हूँ, मैं ये लेती हूँ, ये मैं काफ़ी सालों से उसको लेती हूँ। तो वो seven C's cod liver oil वाला वीडियो आप प्लीज़ देख लीजिए, उसमें मैंने प्रॉपर डोसेज कितना लेना चाहिए, कितनी बार लेना चाहिए और इसके इफ़ेक्ट क्या है, इसके बेनिफिट बेनिफिट्स क्या है और इसके खतरनाक साइड इफ़ेक्ट्स भी क्या हो सकते हैं अगर गलत तरीके से लिया जाए, वो भी मैंने उसमें डिस्क्राइब किया है। आपको सिर्फ यही करना है, यूट्यूब के सर्च में टाइप करना है ThinkPill स्पेस सेवन सीज और एंटर प्रेस करना है तो आपको मेरा वीडियो मिल जाएगा। वो वीडियो अच्छी तरह से देखिए, उसमें मैंने डिटेल में जानकारी दी है, including I have given the cost also और कैसे वो अवेलेबल होता है, ये सभी जानकारी डिटेल में मैंने दी है। तो please just check out that video because अभी इतना टाइम नहीं है, I can't tell you the entire thing. Okay, तो just see the video. I just take one very last question. Ragini Kumari ji ने क्वेश्चन पूछा है 7:52 पीएम को, हेलो मैम, प्रेगनेंसी कंसीव करने में हेल्प करने वाली मेडिसिन बता दो प्लीज़। रागिनी जी देखिए, प्रेगनेंसी कंसीव करने के लिए ऐसी कोई चमत्कारी दवाई कोई नहीं आती, लेकिन एक बात मैंने मेरे क्लिनिकल प्रैक्टिस में देखा है कि जब मैं पेशेंट्स, जो पेशेंट्स मेरे पास आते हैं, कहते हैं कि हमारा सभी रिपोर्ट्स नॉर्मल है, हमको कोई बीमारी नहीं है, हमारे हस्बैंड का भी रिपोर्ट नॉर्मल है, कोई भी बीमारी नहीं है, फिर भी हमको बच्चा नहीं हो रहा है, तो हम क्या करें। तो ऐसे पेशेंट्स में मैं जब उनको फोलिक एसिड के सप्लीमेंट देती हूँ तो मैंने ये देखा है कि within four to six four to six months में वो कंसीव हो जाते हैं। तो आप भी ये कर सकते हो, फोलिक एसिड के सप्लीमेंट स्टार्ट कर सकते हो। फोलवाइट फाइव मिलीग्राम आप दिन में दो बार स्टार्ट कर दीजिए, लंच के बाद और डिनर के बाद। सिर्फ आपको ही लेना है, आपके हस्बैंड को नहीं लेना। तो ये आप स्टार्ट कर दीजिए, इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है, इससे कोई आपको तकलीफ भी नहीं होगी। इसको दो बार आप ले लीजिए और इसको आप तीन से चार महीने के लिए कंटिन्यू लीजिए, लेते रहिए। और जब आप unprotected sex properly fertile period में करोगे तो I am sure आपको प्रेगनेंसी रुकेगी। तो चलिए आज के live clinic को यहीं पे ख़त्म करते हैं। आज के live clinic के हुए हैं थर्टी थ्री मिनट्स और थर्टी थ्री मिनट्स में मैंने कवर किए हैं तेरह क्वेश्चंस, थर्टीन क्वेश्चंस। तो फ्रेंड्स अगर आपका आपके क्वेश्चन का टर्न नहीं आया तो कोई बात नहीं, आप कल जल्दी आकर आपका क्वेश्चन पोस्ट कर दीजिए।
सात बजे के आसपास मेरा live clinic का पोस्टर अप हो जाता है। उसके तुरंत बाद आप LIVE CHAT में आकर आपका क्वेश्चन पोस्ट करना स्टार्ट कर दीजिए। जैसे ही नौ बजते हैं तो सीरियल ऑर्डर में first come first serve basis पे जो भी क्वेश्चंस मुझे दिखते हैं उनको मैं फटाफट लेती हूँ और आंसर देती हूँ। फ्रेंड्स, अगर आपको ये live clinic का कंसेप्ट पसंद आ रहा है तो इस live clinic को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर कीजिए। ज़्यादा से ज़्यादा व्हाट्सएप ग्रुप्स में ये मैसेज शेयर कीजिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग ये free live clinic का फ़ायदा उठा सके। तो चलिए फ्रेंड्स, अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट सब्सक्राइब भी कर लीजिए, सब कीजिए ताकि तुरंत एग्जैक्टली नौ बजे आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा कि live clinic स्टार्ट हो गया है और आप live clinic में शामिल हो सकते हो। तो चलिए अगले live clinic में आपसे फिर मुलाकात होगी, यानी कल रात ठीक नौ बजे आपसे फिर मुलाकात के लिए stay fit, stay healthy and don't forget to stay awesome. Bye.